बोड के अधियक्षिach कंदर शेकर पांडे का पांच दिवसिय राजस्तान दौरा है इस दौरान चंदर शेकर राजस्तान सरकार और चंद्ड़करन की योजना उपर भी चर्चा करेंगे इस बीच चंद्ध्र सरकार और माठी कला बोड की योजना को लेकर हमारे समादधाता आनिल सेन ने चंदर शेखर पांडे से बात की पर बात किया चंदर सेकर अगर बात की जए पहले हम बात करेंगा आपके माटे कला बूर्ड के बारें में वह पर यहां पर वी अधिन। मैं पहले वॉत जनता पर्टी की सासन है हमारे लोग जहां भी जागरुक हुए हमारे लोगों के लिए अन्य अन्य राज्यों में अनेकाने की यजराय संचालित है जो गरीब सिल्पी परिवास से जुड़ु हुए हमारे लोग है और उन्हीं के लिए खास करके हम जितनी भी ओडिनाय बना रहे हैं वो सब संचालित है बढ़ावा देने के लिए क्योंकि ये काश्ट दो हाथ का काम ज्यादा है इसका इसको बढ़ावा देने के लिए सरकार की कुछ योजना है आपकी वहाँ पर है मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगा हमा हमारी माटी कला बोट की गठन भी नहीं हुई थी तो हम वहाँ पर एक करोड का एक उनिटी स्थापित किये सासन के सयोग से जो निसुल्क समाज के लिए संचालित आज भी संचालित है तो उसके ताहत हमारे बच्चों को हमारे माटी कला बोट की ओड़ से हम उसको उसको उ बिल्कुल यह थे चंदर सेकर पांडे जी जो कि 36 गड़ से राजिस्तान पहुंचे हैं रास्तान में 5 दिन तकी रहेंगे और बता रहें कि किस तरह से बेरोजगार भी एक रोजगार की रहा पकड़ सकते हैं फिर चाए प्रधामंत्री की कोशल लिवकास योजना हो या फिर म अर्टिकला की अन्योजना है केमरामेन गिर्राच के साथ अनिल सेंग जन्टी नुजयापूर